पंद्रह साल लालू जी का शासन था। सात बजे के बाद कोई भी आदमी घर से नहीं निकलता था।
पंद्रह साल पहले का जंगल राज का आज गीत गा रहे हैं।
पाँच सौ रुपया खर्च करने के लिए किसी भी व्यक्ति को, मेरे पिताजी शिक्षक है नहीं, किसान को भी पाँच सौ रुपया खर्च करने के लिए कोई सोचने का ज़रूरी नहीं। गरीबी का माहौल है।
अब इनके पिताजी टीचर हैं तो कर सकते हैं, लेकिन हम लोग में उतना स्टैंडर्ड में तो नहीं है।
एक नहीं, कैसे? क्या टीचर कहाँ से कर कि मैं एक रुपया खर्च करने के लिए सोचता हूँ सोचता हूँ आज मोदी जी के राज में ये इतना सिस्टम हुआ गया कि बीस रुपया के गुटखा खा के प्रतिदिन ये बर्बाद करते हैं। कहाँ से इनके पास पैसा आ रहा है? खेत बेचे हैं, चोरी कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं।
विकास के साथ साथ महंगाई भी बढ़ा है।
ये जितने भी विद्यार्थीगण बैठे हुए हैं, इनके पिताजी बेरोजगार है और ये सभी Patna रहते हैं।
किसान की क्या हालत है वो तो किसान जानता है और किसान के बाल बच्चे जानते हैं।
आज के बच्चे को इतना फैसिलिटी मिल, मिल, मिली हुई है कि उसके पास दो मोबाइल है और दोनों बीस दूनी चालीस हज़ार का। सात सौ उनासी का पर मंथ वो रिचार्ज कराता है तो चौदह सौ रुपया वो मोबाइल में खर्च कर रहा है। उसके पास पैसा है तब ना सर।
ऑफलाइन से ऑनलाइन चीज़ें शिफ्ट हुई हैं तो इस वजह से जो रिचार्ज या जो चीज़ें भी हैं वो उस वजह से शिफ्ट हुई हैं, उसी वजह से है।
मैनेजमेंट भाजपा का तगड़ा है, कैसे जीत जाएगा।
Lallantop Chunav Yatra powered by ITC Sunrise मसाले, स्वाद बिहार का।
गांव में शाम में बैठकी ज़बरदस्त बैठती है और बैठकी सिर्फ इसलिए नहीं कि हालचाल जाना जाए, चुनावी माहौल हो तो चुनावी तापमान का भी जायज़ा यहीं लिया जा सकता है। हम ऐसे ही एक बैठकी में पहुंचे हैं। गांव है Babhanlai, बिहटा प्रखंड है और लोकसभा क्षेत्र है पाटलिपुत्रा। वही लोकसभा सीट जिसने अभी तक लालू जी के पाले में एक सीट नहीं दी है। लालू जी यहाँ से चुनाव लड़े, 2009 में हार गए। मीसा भारती जी दो बार चुनाव लड़ी और वो इस सीट से हारी। और इन और पिछले 10 साल से यहाँ के सांसद हैं राम कृपाल यादव, जो बीजेपी के टिकट पे चुनाव लड़ रहे हैं। यहाँ क्या चुनावी मुद्दे हैं, कैसा माहौल है, कौन आगे है कौन पीछे है, ये जानने की कोशिश करते हैं Babhanlai के कुछ आ, लोगों से। सर, आपका नाम क्या हुआ?
राणा प्रताप सिंह।
राणा जी। आ, राणा जी, हम लोग घूमे हैं, बहुत इलाका देखे, गांव बहुत बड़ा है कि मतलब हमको बताए 2000 से ज़्यादा बीघा की ज़मीन रकबा है ना,
बाईस सौ चौरासी बीघा।
बाईस सौ चौरासी बीघा, और घर करीब 700-800 से कम घर नहीं होगा यहाँ पे, है?
हम्म, है है।
वोट आ, मतलब सात कितना 1800 से 2000 के आसपास हाँ वोट है यहाँ पे।
अठारह सौ। हाँ।
आ, क्या है यहाँ पे पेशा क्या है इस गांव में, क्या किस
मुख्य पेशा खेती है।
खेती है?
हाँ।
आ, जमीन बहुत उपजाऊ है, है?
हाँ हाँ ज़मीन उपजाऊ है।
उपजाऊ है।
हाँ।
किस चीज़ की खेती ज़्यादा होती है?
धान और गेहूँ का।
धान गेहूं का अच्छी खेती होती है।
हाँ।
धान गेहूं में क्या अभी फ, आ, खेती से इधर बढ़िया चल जाता है कि सब नौकरी पेशा में भी जाने लगा, बाहर शहर भी जाने लगा?
अरे बाहर शहर तो मान लो कि खेती है तो खेती छोड़ के कहाँ जाएगा, है ना।
हम्म हम्म
खेती तो मुख्य पेशा न है, वो छोड़ के जाएगा कहाँ।
हम्म
और वह से मान लो कि मिला जुला के चल रहा है।
हम्म मिला जुला के चल रहा है, मिला जुला के चल रहा है। तो चुनाव में किसका चल रहा है, अब हम लोग ये जानना चाहते हैं, चुनाव में किस।
चुनाव में तो मतलब मुद्दा न देखा जाएगा।
हम्म
जैसे लालू जी पंद्रह साल लालू जी का शासन था, तो उस समय समझिए कि जंगल राज हो गया था।
हम्म
सात बजे के बाद कोई भी आदमी घर से नहीं निकलता था।
हम्म
लेकिन आज उनका मुद्दा है कि बेरोजगारी, बेरोजगारी और महंगाई, यही ना उनका इंडी का मेन मुद्दा है।
हम्म
लेकिन होता क्या है कि बेरोजगारी अभी सेंट्रल में सरकार में तीस हजार पद खाली है।
हम्म हम्म
अगर तीस हजार नियुक्ति हो जाती है यहाँ के लोगों नवयुवक के, तो बेरोजगारी यहाँ के खत्म हो जाएगा।
हम्म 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 नहीं, इतनी कम आबादी थोड़ी है, बहुत लोग नौकरी के लिए परेशान हैं।
माने करोड़ों आबादी है, तीस हजार अगर नियुक्ति होने से तीस हजार घर भले एथी होता है, बाकी तो माने एथी हो जाएगा।
हम्म हम्म
इसके पहले उन लोगों का गरीबी का एथी था, लेकिन ई एनडीए के सरकार आने के पहले कितना गरीबी था, इसमें गरीबी रेखा से 25 करोड़ आदमी बाहर आया है।
हम्म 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 आप जो जो बात बोल रहे हैं सब चुनावी भाषण है।
चुनावी हमको किसी पार्टी का माने एथी नहीं है, माने ये है कि नहीं है से कहीं अगर गलत कर रहे हैं तो आप बोलिए।
हम्म हम्म ये सरकारी दावा है।
डी सर
हम देखिए, मेरे पास ये सरकारी दावा है कि हमने 25 करोड़ आदमी को प्रॉवर्टी लाइन से ऊपर ले आए, हम गरीबी रेखा से ऊपर ले आए, ये सरकारी दावा है।
नहीं नहीं, तो आखिर एक दिन वो कांग्रेस सरकारी बोलती थी ना कि हम गरीबी मिटा मिटा देंगे, लेकिन वो मिटाया क्या? गरीब को मिटाया, गरीबी नहीं मिटाया। अगर
इस इस सरकार गरीबों का भला की है अभी।
अगर नहीं भला करता तो 80 करोड़ जनता के ही फ्री राशन दे रहे हैं ना जी।
हम्म
लेकिन कांग्रेस के राज में कै पैसा माने किसी को मिला?
नहीं, वो कहते हैं कि राशन की व्यवस्था तो बहुत पुरानी है, ये नई व्यवस्था थोड़ी है।
ये जे छः हजार सम्मान निधि जो किसानी पर यहाँ जे आश्रित है, उसको छः हजार अगर आज साल में मिलता है, कांग्रेस के सरकार में कोई कहे कि छः पैसा मिला?
हम्म
ये सब एगो प्लस पॉइंट है ना जी। और सबले तो मेन है कि यहाँ शासन व्यवस्था दुरुस्त है, पहले शासन व्यवस्था इनका दुरुस्त नहीं था।
हम्म हम्म शासन व्यवस्था दुरुस्त है। चाचा, आपका नाम क्या हुआ?
संजय कुमार।
संजय जी, ये कहे कि शासन व्यवस्था दुरुस्त है, कांग्रेस के समय कांग्रेस से ज़्यादा इनका इशारा राष्ट्रीय जनता दल की ओर था, जहां से उम्मीदवार मीसा भारती जी हैं आपके क्षेत्र में, कि उनके समय कानून व्यवस्था का बुरा हाल था। शुरुआत की तो बोले सात बजे वाली बात बोले कि सात बजे के बाद बाहर निकलना मुश्किल था, और ये सारी बात तो नीतीश जी भी अपने मंच से बोल रहे थे, तो चुनावी जैसा लग रहा है थोड़ा।
ठीक है, इनका कहना सही है कि माने इनका कहना है कि शासन व्यवस्था सही थी, आज का नहीं हो रहा है, लूट मार की चिंता ही नहीं हो रही है।
हाँ। हाँ।
एक है भ्रष्टाचार खत्म हो गया। आज एक ब्लॉक में जाइए, कोई कर्मचारी काम करने के लिए तैयारी है?
हाँ।
बिना पैसा दिए कोई काम करता है? एक भी कर्मचारी ब्लॉक का स्तर से लेके चाहे मुखिया दुखिया कोई हो,
हम्म। तो मतलब भ्रष्टाचार,
चाहे इंदिरा आवास हो, चाहे कोई हो, नली गली कोई हो,
हम्म, पीएम आवास में मकान आसानी से नहीं मिलता है।
कहीं कहीं नहीं मिलता है।
हाँ?
उसमें भी घूस लेता है लोग।
लेता है। एक लाख में चालीस हजार रुपये लेता है। कितना पैसा टोटल कितना मिलता है आपको? आपको एक एक लाख बीस हजार।
एक लाख बीस हज़ार एक लाख बीस हज़ार बीस हज़ार
पर ये शिकायत ये कह रहे हैं कि एक बीस तो नहीं आता है, उसमें घुसखोरी होती है।
बीस हज़ार तक तो ले ही लेता है चालीस हज़ार तक नहीं है।
बीस हजार तक। हम्म? अच्छा, उप मुखिया भी है, तो ये आरोप तो आप पे भी लगता होगा कई बार, ये घुसखोरी वाला
नहीं ना हम तो अब हम लोग के रीजन में तो नहीं हम लिए हैं हम तो नहीं जान रहे हैं।
नहीं लिया है। सच बात ना, कैमरे पे बोल रहे हैं आप।
सच बात है एकदम सच बात है कोई प्रूफ कर देवे कि हाँ हम लिए हैं।
अच्छा अच्छा, तो ये
अब पिछला बार का लोग करता था नहीं करता वो हम नहीं जान रहे।
अच्छा क्या होता था नहीं होता।
हाँ पिछला बार
अच्छा, ये तो ये ये तो एक केंद्रीय परियोजना है, इसके अलावा भी बहुत परियोजना है, जैसे अनाज वनाज वाला बढ़ता है कि नहीं इस इलाका में अनाज?
अनाज में बढ़ता है उसमें भी चार के जी मिलता है।
हाँ, एक किलो कहाँ, वो भी गायब हो जा रहा है।
हाँ वो भी गायब हो जाता है।
नहीं, हम उधर घूमे थे अररिया सुपौल साइड में, उस तरफ वो सब बोलता था कि अनाज मिल जाता था पांच किलो।
नहीं, यहाँ तो है यहाँ चार किलो मिलता है यहाँ चार किलो मिलता है।
हाँ, चार किलो मिलता है अनाज।
हाँ।
बिहटा प्रखंड में चार किलो, विक्रम प्रखंड में पाँच किलो।
ए, क्या बोले? एक मिनट एक मिनट, क्या बोले दोस्त?
विक्रम प्रखंड में पाँच किलो राशन मिलता है, लेकिन यही बिहटा प्रखंड है तो चार किलो।
हाँ, प्रखंड में बदल जाती है चीजें।
हाँ बिहटा प्रखंड में चार किलो राशन मिलता है, विक्रम में पाँच किलो, ये इतने में दूरी में फर्क हो जाता है।
हाँ।
अच्छा, वो डीलर रख लेते हैं सामान दाब के।
वो कहते हैं कि हमको बोरा में अड़तालीस के जी आता है, तो इसके ऊपर अधिकारी है ना, जांच करिए, अड़तालीस किलो कैसे आएगा?
अच्छा, हाँ
ऊपर भी अधिकारी एमओ है, उसके बाद बीडीओ है, वो भी जांच करे कि हम जनता के दे रहे हैं।
हाँ
मोदी जी कहते हैं पाँच किलो राशन दे रहे हैं, तो पाँच किलो मिल रहा चाहिए ना गरीब को।
हाँ, अच्छा,
हाँ, सोचिए कि जब चालीस गो एमपी में से आपको निन्यानवे परसेंट एमपी है, उनचालीस को सोचिए कि सौ में से निन्यानवे है ना आपका, तो कम से कम बिहार बेरोजगार है, यहाँ पर कल कारखाना फैक्ट्रियाँ लगाए, कम से कम बेरोजगार को कुछ तो दूर होगा ना।
हम्म, उनचालीस है, उनचालीस को। हम्म
आप नहीं दे सकते हैं सरकारी नौकरी, कोई भी आएगा तो नहीं दे सकता है सौ में सौ, लेकिन कुछ फैक्ट्रियाँ लगाएगा तो बिहार का मजदूर तो यहाँ पर करेगा ना, बेरोजगार तो नहीं ना घूमेगा।
हम्म हम्म हम्म
दस हज़ार कमाएगा लेकिन कम से कम वो रोजगार में रहेगा, आवारा तो नहीं ना घूमेगा। अब बताइए कि पढ़ लिख के जो ही इंसान मेहनत करता है, कोई भी कैटेगरी के हो, वो मेहनत करता है, अगर ज़रूरत मानते हैं कि वो कामयाब नहीं होता है तो सोचिए कि वो मजदूरी कर लेगा ईटा पत्थर में, उसे होगा? कभी नहीं हो पाएगा, क्योंकि उस लायक शुरू से बनबे नहीं किया वो।
उसको घामा बर्दाश्त जाता नहीं है, उसको मजदूरी करेगा तो अगला दिन तबीयत खराब हो जाएगा। तो कम से कम कुछ यहाँ पर रोजगार लगाइए।
हम्म।
अब एक रोड है, मानते हैं कि माननीय संसद राम कृपाल जी दस साल से जीते हुए हैं, हम तो अपन रीजन में दस साल से देख रहे हैं, कुछ नहीं किए हैं Babhanlai गांव के, लेकिन कम से कम ये रोड बनवा दीजिए कि पूरा जनता भलाई आपको करे, और कुछ नहीं कहना है। हाँ हाँ,
नाम नहीं पूछ पूछ पाए आप, इतना जोश में शिकायत कर बैठे कि नाम पूछना भूल गए। नाम नाम क्या आपका?
पूछिए ना। राजा कुमार।
राजा जी। राजा भाई बोले कि शिकायत की है कई चीज का, आपके पास फिर आते हैं, ये तो कुछ परियोजनाओं के लेकर नाराजगी थे
सबसे पहले तो ये बोलना चाहेंगे कि यहाँ गांव के लोगों
ना, अब एक मिनट रुको, अपनी बात रखने से पहले मुझे एक बार अपना नाम पूछ लेने दोस्त। हाँ, आपका नाम क्या हुआ?
आदित्य कुमार।
आप कुछ कह रहे थे, काट रहे थे, क्या कह रहे थे?
हाँ, बोल रहे थे ये कि अभी जैसे भैया बोले कि पहले कुछ किसानों को नहीं मिल रहा था, अब छः हज़ार रुपया सालाना मिल रहा है, तो कुछ ना तो कुछ तो अच्छा है। सबसे पहले तो यहाँ बिहार के लोगों को मतलब इनके अपेक्षा को इतना कम कर दिया गया है कि इससे ऊपर का ये सोच ही नहीं सकते हैं। ये सोच रहे हैं कि छः हज़ार मिल रहा है, वो हम लोग को पिछले पहले कुछ नहीं था, अब मदद मिल रहा है।
हम्म।
इनको ये सोचना चाहिए कि इससे भी ज़्यादा सरकार कर सकती है। सरकार आपके लिए आपके मतलब खेती करने के लिए उपकरण दे सकती है, इस तरह की चीज़ें दे सकती है जिससे आपका मतलब आपका मतलब ग्रोथ हो, बढ़े, आमदनी बढ़े। छः हज़ार रुपये से तो कुछ होगा नहीं। तो यहाँ पे
नहीं, वो देखिए, ये ना एक ये गलत भ्रांति में हम लोग चले जाते हैं। वो एक किस्म की सहायता राशि है, वो आपकी पूरी कमाई नहीं है। सरकार ये नहीं बोल रही है कि आप किसानी और खेती करते रहिए और छह हजार रुपये आपके साल की कमाई, वो एक सहायता राशि है। आप उसको उस तरह से क्यों नहीं देख रहे हैं?
नहीं, ठीक है, सहायता राशि है, लेकिन यहाँ पे लोग उसको इस तरह से ले रहे हैं कि पहले से कुछ बेहतर है अभी, लेकिन ये नहीं सोच पा रहे हैं कि इससे ही बेहतर हो सकता है, इससे भी बेहतर मिल सकता है, व्यवस्था मिल सकती है, जो इस छः हज़ार रुपये का भी जरूरत नहीं पड़ेगा। इस नहीं, अपने अपनी खेती अपने इससे ही ये और उपज कर सकते हैं और ज़्यादा कमाई कर सकते हैं।
छह हजार की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। नहीं
तो ये कोई डेवलपमेंट नहीं हो गया कि पिछली सरकार कुछ नहीं थी, इस सरकार छः हज़ार रुपये दे रही है तो कुछ ना से कुछ अच्छा है। ये सोच नहीं पाते हैं आगे तक कि इससे भी ज़्यादा कुछ सरकार मदद कर सकती है और भी कुछ हमारे लिए किया जा सकता है।
कैसे इसमें देखिए, तो आप आप ये आप हमको इस पर बोले, तो आदित्य भाई आप पढ़ाई किस चीज की करते हैं?
अभी तो बीसीए कर रहे हैं, bachelor of computer application, Patna से, इग्नू से।
BCA कहाँ से कर रहे हैं? इग्नू से, Patna से कर रहे हैं। तो उसके बाद क्या सोचा है बीसीए करने के बाद?
उसके बाद सोचा है मास्टर्स करने के लिए, masters of computer application.
MCA करेंगे, अभी पढ़ाई जारी रखेंगे, लेकिन पढ़ाई जारी रखने के बाद फिर नौकरी तो तलाशेंगे ही।
जी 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 बिल्कुल जी।
हाँ? आपके दोस्त वगैरह कुछ नौकरी में गए हैं या वो भी अभी पढ़ाई कर रहे हैं?
अ, अभी मेरे साथ के सब लोग पढ़ाई ही कर रहे हैं अभी मेरे।
अभी सारे लोग वोट देने वाले हैं कि नहीं?
हाँ हाँ जी, वोट पहला बार फर्स्ट वोटर हैं जी, फर्स्ट वोटर।
आप वोटिंग फर्स्ट वोटर हैं, तो आपका उत्साह दूसरा होना चाहिए। नहीं, अच्छी बात है। तो एक चीज की शिकायत हम लोग जहां भी गए बहुत मिलती है कि नौकरी नहीं है, नौकरी नौकरी अच्छी नौकरी तो दूर की बात, नौकरी ही नहीं है, सबसे पहली शिकायत।
इंडस्ट्री भी डेवलप नहीं हुआ तो इंडस्ट्री में भी बहुत कुछ नहीं है। तो ऐसा है क्या मतलब कि यहाँ वाकई में इस एरिया में भी कुछ ऐसा नहीं है का जहाँ की दो तीन हजार आदमी काम कर रहा हो, फैक्ट्री में लगा हो?
जी नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं है।
हाँ?
लोग बोलते आ रहे हैं कि ये हो गया, ये हो गया। पिछले दस साल से मतलब उससे पहले का तो मुझे ठीक से पता नहीं है, अभी बीजेपी का ही देख रहा हूँ 2014 से। दस सालों में मुझे नहीं लगता है कि यहाँ बिहार में बहुत ज़्यादा कुछ डेवलप हो गया, कहीं इंडस्ट्रीज लग गया, अब बहुत लोग रोज़गार में चले गए, इस तरह का कुछ भी नहीं हुआ। बस यहाँ लोगों को मतलब जुमलेबाजी किया जाता है ज़्यादातर ही, और ऐसा कुछ बड़ा बदलाव देखने को मिला नहीं है अभी तक।
बड़ा बदलाव देखने को नहीं मिला। लेकिन हम एक, हम इसमें थोड़ा सा मेरे हम लोगों को जो पता चला था कि जब आईआईटी पास में, आप लोग के पास है कितने, पाँच दस किलोमीटर, दस किलोमीटर की दूरी होगी?
दस किलोमीटर
हाँ,
दस किलोमीटर।
दस किलोमीटर।
दस किलोमीटर की दूरी। आईआईटी और एम्स सेटअप हुआ तो अम्हारा बिहटा के एरिया में बहुत सारी फैक्ट्रियां भी डाली गई, पानी के बॉटल की फैक्ट्रियां, ये सब हुआ था अगर मैं गलत नहीं हूँ।
लोकल के रख ही नहीं रहा है सर, लोकल के रख ही नहीं रहे।
हाँ, हाँ,
Patna जिला के कर्मचारी उसमें काम नहीं कर रहा है, दूसर दूसर जिला के आके तो कर्मचारी काम कर रहा है। गया से है, जहानाबाद से है, वैशाली से है, छपरा से है, और यहाँ Patna के किसान लोग जमीन दे रहा है और यहाँ के लोग के काम नहीं मिलता है।
लोकल लोग नहीं रखते हैं, सही बात बोल रहा है।
क्या भुक्तभोगी मैं हूँ।
अब अच्छा, आप भुक्त भोगी हैं उसके। एक मिनट, एक मिनट आते हैं आपके।
भैया उसमें काम
मैं आईआईटी में छः साल पाँच साल कुछ
हाँ, एक मिनट।
सेवा दिए,
महीना सुपरवाइजरी किया और नया जो डायरेक्टर आया टी एन टी एन शर्मा, वो पूरे लोकल लोगों को भगा दिए।
हम्म, ये आईआईटी की बात बता रहे हैं।
हाँ, आईआईटी का जो महारा में स्थित है Patna, उसमें तो हम लोग लोकल लोग जाएँ तो कहीं जाएँ कहाँ।
हाँ, हाँ, हम्म,
अगर आज गुजरात में बॉम्बे, महाराष्ट्र में जो बॉम्बे है, चाहे बहुत जगह गुजरात महाराष्ट्र में कंपनियां हैं, तो वहाँ है कंपनी इतनी कि बिहार और अदर स्टेट से लोग जाके वहाँ गुजारिश कर रहे हैं।
गुजारिश कर रहे हैं।
वो चीज़ हमारे यहाँ भी तो हो सकती थी, डेवलप हो सकती थी, तो क्यों नहीं हुई।
हम्म, हम्म,
आज हमारे माननीय सांसद जी दस साल से हैं, रोड की स्थिति तो देखे होंगे आप, जो आए हैं तो देख लिए, देखे होंगे, और
हम्म,
बरसात हो जाएगा तो चलना मुश्किल हो जाता है।
आगे भी जाएंगे तो देखेंगे सर कि क्या स्थिति है।
हम्म। आप
किस मुद्दा पर हम भाजपा को वोट दें, ये कहना मुश्किल हो रहा है।
किस मुद्दा पे भाजपा को वोट दे? आइए, एक इस तरफ एक सज्जन बैठे हुए हैं। सर, आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम विकास कुमार हुआ।
विकास जी, काफी शिकायत है भाजपा को लेके, हालांकि सीधे तौर पर सांसद जी के ही खिलाफ गुस्सा है, नरेंद्र मोदी जी पे कोई हमला सीधा नहीं कर रहा है। ऐसा है क्या कि सिर्फ सांसद जी के काम से ज्यादा निराशा है, या फिर नहीं है कि ये लोग निराशा तो व्यक्त कर रहे हैं लेकिन वोट उसी तरफ चला जाएगा?
नरेंद्र मोदी के नाम पर नरेंद्र मोदी विश्व के सबसे बड़े नेता हैं और विश्व में नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता भारत की साख बढ़ाने में सबसे बड़ी भूमिका उनकी रही है।
हम्म, हम्म,
इसके पहले भी सत्तर साल दूसरे पार्टी के लोग भी राज किए हैं, यदि आज जो ये सवाल उठा रहे हैं तो आज तक सत्तर साल से विकास क्यों नहीं हुआ?
हम्म, हम्म।
ये दस साल के शासनकाल में नरेंद्र मोदी के इतना अपेक्षा रखते हैं।
हम्म। आप चौदह से बता रहे हैं कि विकास चौदह से ही हुआ, उससे पहले विकास नहीं होता था।
ठीक, हम होता था बहुत, उसका प्रतिशत बहुत कम था।
हाँ। अच्छा।
राजीव गांधी अपने मुख से बताते थे कि जितनी भी योजनाएं हम गांव तक पहुंचाते उसका दस परसेंट ही पहुंचता था।
हाँ।
आज डायरेक्ट डीबीटी के माध्यम से कम से कम ये समस्या खत्म हुई है।
हम्म। हम्म।
विकास सड़क के क्षेत्र में भारत हमको लगता है कि विश्व में टोटल प्रतिदिन सड़क बनाने के क्षेत्र में सबसे आगे है।
हम्म। हम्म।
सबसे आगे नहीं होगा तो वन टू थ्री में जरूर होगा। पहले दो किलोमीटर प्रतिदिन बनता था, आज चालीस किलोमीटर रोड प्रतिदिन बन रहा है।
हम्म। हम्म।
तो हम तो नहीं जानते हैं कि किसी क्षेत्र में कोई, चाहे रक्षा क्षेत्र हो, एविएशन क्षेत्र हो, स्वास्थ्य का क्षेत्र हो,
हम्म। हम्म।
ये अनाज बांटने वाला क्षेत्र हो, किसान समिति योजना हो, योजनाओं के माध्यम से बहुत सारी योजनाएं भारत सरकार की चल रही है, जिसके माध्यम से तो हमें तो लगता है कि विकास हो रहा है।
हम्म। पर आपके गांव के युवा क्यों शिकायत कर रहे हैं फिर नौकरी का? अगर विकास हो रहा है, आपके गांव के ही दो बच्चे हैं, आदित्य है और आपका नाम भूल गए, राजा, राजा भाई, दोनों यही शिकायत किए कि ना आप यहाँ इंडस्ट्री डेवलप हुआ, ना हम लोगों को नौकरी पेशा है, कुछ फैक्ट्रियां हैं भी तो वो बाहरी लोग रख रहे हैं, यहाँ के इस गांव के और इस इलाके के लोगों को काम पे तो रखा नहीं जा रहा, तो फिर ऐसी शिकायत क्यों?
ऐसे शिकायत लोगों की रही है, लेकिन इसमें से हम व्यापक परिप्रेक्ष्य में देखने वाली बात हम ये कह रहे हैं कि जितनी भी रोजगार की और महंगाई की इंडी गठबंधन वालों ने ये मुद्दा बना रखा है, ये बात बताइए, यदि विकास कार्य होगा तो इसमें जितने भी मैन पावर लगेंगे क्या वो रोजगार नहीं है?
हम्म। हम्म।
जितनी भी ये स्टार्टअप स्टार्ट एक लाख लोग स्टार्टअप किए हैं तो ये रोजगार नहीं है?
हम्म।
तो ये एक हवा बनाया जा रहा है कि रोजगार नहीं है, रोजगार नहीं है।
हम्म।
हाँ, ये इस तरह की कोई समस्या नहीं है।
हम्म।
हाँ, रोजगार की कोई समस्या नहीं है।
तो फिर ट्रेन भर भर के लोग बाहर क्यों जा रहे हैं बिहार से? ये भी तो ये ऐसी ये समस्या तो है ना, आंखों देखी है, सबने बताया कि Patna से भी ट्रेन खुलती है, उस तरफ मोतिहारी साइड से भी ट्रेन खुलती है, सीमांचल से भी ट्रेन खुलती है, तो उसमें तो भीड़ भीड़ जाती है सब बाहर दूसरे जगह काम करने के लिए, दिक्कत तो है।
हम्म, देखिए, यहाँ बिहार की आबादी चालीस करोड़ की रही है। बिहार मुख्य रूप से कृषि प्रधान, पच्चीस करोड़,
चालीस करोड़ नहीं, नहीं नहीं पच्चीस करोड़ नहीं है, अब बिहार के बाद ही पांच करोड़ के आसपास है।
पाँच सात करोड़ सॉरी, तो आ,
हाँ हाँ पाँच,
तेरह करोड़ है
तेरह करोड़, तेरह करोड़, चलो तेरह, तेरह करोड़, तेरह करोड़ की आबादी है।
दो हज़ार बाईस तेईस के आंकड़े के
हाँ तेरह करोड़ की आबादी है, तो, तो थोड़ा सा आबादी अधिक है यहाँ पे।
हम्म।
और इसके पहले यहाँ पे आरजेडी का सरकार रहा है और उस समय ऐसी स्थिति थी, ऐसी स्थिति थी कि लोग सड़क पर निकलना मुश्किल था, ना कोई रोजगार था, ना कोई सड़क था।
हम्म। हम्म।
जंगल राज की संज्ञा आज भी दी जाती है, उसका एथी किया जाता है।
हम्म।
उसी समय से धीरे धीरे विकास हो रहा है, इसमें नो डाउट। हाँ, उसमें प्रतिशत में कमी आई है, बाहर जाने वालों की संख्या में कमी आई है, सुधार हो रहा है। हमको आशा है कि और भी सुधार होने की संभावना है और भी सुधार होगा।
हम्म। एक बात बताइए, किसी पार्टी से तो सीधे तौर पर नहीं ना जुड़े हुए हैं?
नहीं, हम किसी पार्टी का पदाधिकारी नहीं है, भाजपा का एक सदस्य हैं,
नहीं, सदस्य, पार्टी सदस्य, इसलिए पार्टी को डिफेंड कर रहे हैं।
पार्टी सदस्य हैं, पार्टी सदस्य।
अच्छा, एक एक मिनट, आते हैं आते हैं दोस्त, आते हैं, रुको।
अभी अभी भैया बोले कि यहाँ का आबादी बहुत ज़्यादा है तो आ, मतलब धीरे मतलब सबको एक साथ नौकरी नहीं दे सकते, तो इसको दूसरे तरीके से भी दिखा सकता है कि यहाँ ज़्यादा आबादी है तो यहाँ पे मार्केट प्लेस बड़ा है, यहाँ पे ज़्यादा कंज्यूमर हैं, ज़्यादा मतलब यहाँ पे अवसर है फैक्ट्रीज़ के लिए, इन सब चीज़ों के लिए कि ज़्यादा लोग हैं, मतलब कहीं और भटकने का ज़रूरत नहीं है।
हम्म। नहीं, उसमें एक चीज़ होती है परचेजिंग पावर।
जी।
बिहार की आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं है कि उसकी क्रय क्षमता मजबूत नहीं।
वो वो सिर्फ अभी सिर्फ पॉपुलेशन पे ये हो रही है कि अगर जो पॉपुलेशन का समस्या है तो जो दूसरे तरीके से देखा सकता है, पॉपुलेशन जो है वो कंज्यूम भी तो करती है, तो मार्केट प्लेस भी बड़ा सा है, तो यहाँ उस चीज़ के लिए फ़ायदा भी तो हो सकता है, सिर्फ पॉपुलेशन सिर्फ ये तो नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म बड़ी हम्म बिल्कुल सही बात।
तो तो वही बोल रहे हैं कि
हम्म आदित्य ने बात की कि पॉपुलेशन को दूसरे तरीके से देखा जाए। दोस्त मैन पावर सप्लायर भी हो सकता है, खरीदने वाला भी, खरीदने वाला बाजार भी हो सकता है, पर इन सब के बीच में है कि उस पॉपुलेशन के पास पैसा नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ है ना कि दिन प्रतिदिन ज़िंदगी चलाने के लिए सबसे ज़्यादा बेसिक ज़रूरत है वो पैसे की ज़रूरत है, वो जो नौकरी से आती है। तो नौकरी को लेकर तो उन्होंने कहा कि बहुत दिक्कत आती है, पर रोजगार क्या और क्या है इस गांव में? आपके सारे दोस्त वगैरह होंगे तो क्या क्या कुछ अलग नौकरी छोड़ के कुछ और रोजगार नहीं करते हैं?
सर यहाँ रोज़गार के लिए है ही क्या?
हाँ।
सबसे बड़ा महत्वपूर्ण है कि है क्या यहाँ पे?
हम्म।
है नहीं। सर नाइन्टी में नब्बे के दशक में हम लोग पंजाब और हरियाणा से आगे के थे और अभी पीछे का है। सबसे बड़ा रीज़न अभी होना चाहिए।
हम्म।
जो लोग बोल रहे हैं जंगल राज जंगल राज, उसको तो अभी हटाना चाहिए जंगल राज से, अभी तो लाना चाहिए ये वाला प्रॉपर ही में टाइम में।
वो पंद्रह साल पहले की बात है, उसको आज मुद्दा बनाया जा रहा है। जंगल राज अब तो नहीं है ना, पिछले दस पंद्रह सालों से। पंद्रह साल पहले ऐसे बोलिएगा कि ब्रिटिश राज था पहले, तो अब आज़ाद हो चुका है भारत, तो अब का बात करिए।
पचहत्तर साल देश ज़्यादा लोग
पंद्रह साल पहले का जंगल राज का आज गीत गा रहे हैं क्योंकि जंगल राज, जंगल राज तो अब हट गया, हट पंद्रह साल में मतलब आप नहीं हटा पाए तो आप विफल सरकार हैं।
हम्म। हम्म।
आप वो जंगल राज था पहले, अब पंद्रह साल में भी नहीं हट पाया तो, तो विफल आप हैं,
हम्म।
सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे बेरोजगार
आज की सरकार विफल है।
तो आपको तब तेजस्वी जी तो नौकरी पे बात करते हैं, तेजस्वी जी मन से बोलते हैं कि पंद्रह सत्रह साल बनाम सत्रह महीने पाँच लाख नौकरियां मैंने उस सत्रह महीने में दे दिया, तो तेजस्वी जी तो पसंद आते होंगे आपको।
युवा है।
जी नहीं,
लाख दिया है।
है?
तेजस्वी जी इसलिए पसंद नहीं आते हैं।
नौकरी की बात भी कर रहे हो और तेजस्वी जी पसंद नहीं आ रहे।
लाख दिए है।
नहीं ठीक है, नौकरी दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं, लेकिन तेजस्वी जी का एक पर्सनल जो मेरा ओपिनियन है, हो सकता है कि और लोग एग्री ना करें।
हाँ।
तेजस्वी जी मुझे उनके मतलब आचरण, उनके इस ये उनके बर्ताव, उनकी जो पढ़ाई लिखाई, उनकी जो बैकग्राउंड है, उस वजह से मुझे उतने खास पसंद नहीं है तेजस्वी जी।
अच्छा, तो RahulGandhi तो पसंद होंगे, वो तो नौकरी, वो भी तो न्याय की बात कर रहे हैं, वो भी बोल रहे हैं रोजगार, उन्होंने उनचालीस लाख का एक डेटा दिया ना कि मैं उनचालीस लाख नौकरियां दूंगा, वो तो पसंद होंगे ना नेशनल परिप्रेक्ष्य में सुन।
एक करोड़ बोला है एक करोड़ एक करोड़ बोला है।
है एक करोड़,
जी
एक करोड़ बोले हैं RahulGandhi.
एक करोड़ बोला है।
हाँ पाँच साल।
अच्छा, ये डेटा मैं अभी मुझे याद नहीं है, मैं चेक कर लूंगा क्या डेटा, क्योंकि बाद में फिर वही होता है ना, अगर वो सत्ता में आ गए तो फिर जैसे मोदी जी से सवाल पूछा जाता है दो करोड़ की नौकरी।
चेक कर लीजिए। वो तो बोला है वो तो बोले है कि अग्निवीर भी खत्म कर देंगे हम फाड़ के कूड़ा कागज़ में डाल देंगे।
अच्छा।
पहले से जितना भर्ती होता था उस तरह से ही भर्ती करते हैं।
हम्म।
पहले नब्बे हज़ार भर्ती पूरा ऑल भारत होता था जल थल वायु के।
हम्म।
आज के समय में पैंतालीस हज़ार ही भर्ती होता है।
हम्म।
और नेता लोग के चाहिए एक बार जीतेगा तो उसको एक बार के पेंशन दो बार जीतेगा तो दो बार, और जब देश के जवान के लिए सीमा पर जाकर लड़िए तो चार साल में रिटायर होकर घरे चलाइए। आप पचहत्तर साल के होते हैं तो कहते हैं
नहीं तो पच्चीस परसेंट लोगों को तो आगे प्रमोट करने की बात तो कर रहे हैं ना।
पच्चीस परसेंट नहीं है ना, उससे और कम है। हाँ, चार में से एक है।
पच्चीस परसेंट अप टू पच्चीस परसेंट बोले हैं, अगर एक भी ना करे तो उसके लिए कौन बोलते कि हाँ पच्चीस परसेंट लोगों को मिलेगी निश्चित, वो बोल रहे हैं अप टू ट्वेंटी फाइव percent, यानी अगर नहीं भी मिले तो भी कोई सवाल करने वाला नहीं है कि पच्चीस परसेंट कोई पूछने वाला नहीं है, क्योंकि उन्होंने पहले बताया कि पच्चीस परसेंट तक
आप चुनाव आया है तब ना। दर दर भटकते हैं आर्मी में, इतना मेहनत करने के बाद भी मेजर हमको ऑफिस से भगा दिया है।
हम्म।
ना मिले तो भी कोई सवाल करने वाला नहीं है।
अजीत सिंह सूबेदार मेजर था।
नहीं मिले तो कोई बेचारा।
मोदी जी को सर क्या है वोट दें?
एक मिनट।
कोरोना काल में
एक मिनट एक मिनट एक मोदी जी को कहा है वो?
क्या है वोट दें?
हाँ।
कोरोना काल में हुआ कि ट्रेन बंद हो गई थी सभी ट्रेनें, तो बिहटा से Patna की पैसेंजर ट्रेन की भाड़ा थी बीस हज़ार दस रुपया
हम्म। हम्म।
सभी पैसेंजर ट्रेनों का।
हम्म।
और अभी भी कोरोना काल खत्म हो गई सर, लेकिन मात्र एक दो ट्रेन है, एक सुबह आठ बजे जाती है शटल और वो आती है रिटर्न में, उसका भाड़ा है दस रुपया और बाकी का तीस रुपया।
हम्म। हम्म।
ऐसा क्यों? मोदी जी कहाँ विकास कर रहे हैं? तो गरीबों का खून चूस रहे हैं। पैसेंजर ट्रेन में कौन सफ़र करता है?
अच्छा पैसेंजर ट्रेन में कौन सफ़र करता?
राइट टाइम पर चलता नहीं है ना,
अच्छा राइट टाइम चलता है।
कौन? नहीं, तीस रुपया क्यों?
हाँ।
फैसिलिटी जब ट्रेन में कोई नहीं है, जो पैसेंजर ट्रेन की जो फैसिलिटी बढ़ा देते उसका स्टॉपेज कम होता है, स्पीड ज़्यादा होता है, उसमें
हाँ।
समय पर पहुँचाते
फैसिलिटी होती, तब उसमें तीस रुपया हम लोग देख के सफ़र करते तो अच्छा था। तो हम लोगों के लिए मोदी जी क्या कर रहे हैं?
हम्म मोदी जी क्या कर रहे हैं?
बेरोजगार तो
एक मिनट ये ये हम लोग इधर RahulGandhi जी पे चर्चा कर रहे थे। थोड़ा नेशनल चुनाव है तो नेशनल चेहरों की बात होगी। आपने कहा कि उन्होंने कहा अग्निवीर खत्म कर देंगे, पर RahulGandhi इस तरह के वादे एक लंबे समय से करते आ रहे हैं, उसके बावजूद उनको इलेक्टोरल सक्सेस क्यों नहीं मिलता, चुनाव में सफलता क्यों नहीं मिलती है?
ना मिलने के कारण है कि कुछ कमी रह जा रहा है।
उनके खिलाफ बहुत ही
जितना उनका पार्टी में था कार्यकर्ता, समय जैसे ही खराब हुआ उनका पीछा छोड़ना छोड़ दिए, पीछा बीजेपी में समर्थन में आ गए।
हम्म,
जब पार्टी जब अकेला पड़ जाएगा तो हारेगा ही, उसको जीत थोड़ी होगा, वो तो कंफर्म है कि हार होएगा, इसी की वजह से सब हार चुके हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ,
अब राजद के तो कार्यकर्ता उसके साथ हैं, तो यहाँ राजद का कैसा माहौल है? मीसा भारती जी फाइनली हराएँगी कि नहीं रामकृपाल जी को?
हराने आ, हारना वो अलग चीज़ है। यहाँ पर राम कृपाल और मीसा भारती इतना आसानी से राम कृपाल भी इस बार नहीं जीत सकते हैं। जीत हार तो होबे करेगा, लेकिन टक्कर रहेगा।
हम्म, हम्म।
हाँ, मीसा भारती और राम कृपाल में
किसको मतलब फिफ्टी फिफ्टी सिक्सटी फोर्टी क्या होगा?
साठ परसेंट मानिए ना राम कृपाल जी का, चालीस परसेंट मीसा भारती का।
ऐसे भी वो साठ चालीस से ही जीतते थे, ऐसे भी तीस हजार से ही जीतते हैं, कहे तो सीधे तो आसानी से तो उनकी जीत नहीं रही है पिछले दो चुनाव में भी।
अब ना जीतने के कारण है कि जब मीसा भारती यहाँ पर जब लॉकडाउन लगा तो यहाँ दो साल लॉकडाउन लगा तो चुनाव हारला जीतला के बाद कभी यहाँ पर दर्शन करने नहीं आते हैं।
हम्म, हम्म,
जब विपक्ष वाला है जीत भी जाते हैं वो भी नहीं आते यहाँ पर, आते हैं तो रोड घूम कहीं चला जाता है।
हम्म,
बरसात होता है तो मामूली दिक्कत होता है यहाँ पर, बरसात हो जाएगा तो इस गांव से कोई भी नेता विधायक पैदल तक ले जाने के लिए नहीं सोचने पड़ता है।
हम्म,
इधर शिवपुर भी जाइए तो वही स्थिति है।
हम्म, वही।
हाँ,
स्थिति है।
सांसद से सर एक ही चाहिए
एक हाँ, दोस्त आपका नाम भूल गए हम।
आलोक नाम है।
आलोक भाई। आलोक भाई क्या बोले थे सांसद? हाँ
सांसद से सर सुविधा ही चाहिए जनता को, ये नहीं चाहिए वो घर घर जाके पैसा दे तो जनता खुश रहेगा।
हाँ
जनता को चाहिए रोड, ट्रेन रुकवाए या कुछ काम करे गांव में,
हाँ हाँ
सार्वजनिक
जैसे ग्राम आदर्श ग्राम खुलवाए हैं वहाँ मनेर में, जैसे इधर भी खुल सकता था विक्रम विधानसभा में, जबकि साढ़े छब्बीस हज़ार वोट से विधानसभा में जीते थे विक्रम विधानसभा से।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए। हम्म हम्म हम्म
ये भी, भी ये विक्रम विधानसभा आदर्श ग्राम खुला है?
हम्म
नहीं खुला है, वो खुला है मनेर विधानसभा में।
हम्म
या रोड देख लीजिए, अभी चौदह साल से तो हमको देखबे नहीं किए कि रोड पे कुछ हुआ है।
बचपन में ही थे तो
आम आदमी को क्या चाहिए? सुविधा चाहिए, रोड चाहिए, गली चाहिए, नली चाहिए, जल सुविधा चाहिए। क्या है यहाँ? कुछ नहीं है।
हम्म
आप तो खुद आए होंगे कि गाड़ी का चक्का निकल जाएगा आपका, ऐसा रोड है।
हम्म हम्म
एक स्कूल है सरकारी तो उसमें भी तो वही परिस्थिति है।
अभी वो देख नहीं रहे हैं।
हम्म।
सरकारी विद्यालय है प्राइमरी स्कूल, उसका भी तो परिस्थिति वही है।
शिक्षक नहीं आते हैं?
शिक्षक आते हैं, मोबाइल चलाते हैं, उस पर कोई ध्यान ही नहीं है।
हम्म?
उनको चाहिए तीस हज़ार रुपया।
कभी बात नहीं की आप लोग जाके शिक्षक को कि भाई थोड़ा गंभीरता से गांव के बच्चे पढ़ने आते हैं?
नहीं नहीं, अभी के के पाठक के रीजन में सब ठीक हो गई है।
क्या के के पाठक जी के?
के के पाठक के रीजन में ऐसा नहीं कि टीचर नहीं आते हैं और वो पढ़ाते नहीं हैं।
एक मिनट, एक आते हैं, आते हैं। हम्म
बच्चा को भी पढ़ना चाहिए,
हम्म बच्चा भी नहीं पढ़ रहा है।
बच्चा भी पढ़ना चाहिए ना, अपना इच्छा होना चाहिए, बच्चा को भी हम भेजें उसमें।
हम्म हम्म
तो अपना बच्चा को लोग भेज देते हैं प्राइवेट स्कूल में, तो तो कमियां हैं, दोनों साइड से है।
हम्म हम्म। आप आप थोड़ा सा चुनावी राजनीति से हैं, उप मुखिया हैं तो चुनावी राजनीति से आपका लेना देना तो है, है।
नहीं, हम चुनावी राजनीति से कोई नहीं, कुछ नहीं है हमारे पास, नहीं एकदम नहीं, कुछ नहीं है, नहीं नहीं, कोई चुनावी के अथी से नहीं है।
कुछ तो है, हाँ, हाँ आते हैं, हैं कुछ तो होगा, ऐसा तो हो ही नहीं सर, कुछ है। चलिए <laughs> अच्छा ठीक है, खैर चलिए। ये नेताओं को लेकर तरह तरह की शिकायत है, ठीक है, कोई बोलता है स्कूल नहीं चल रहा है, ये सब है, पर आपके पास पार्टी वाले तो कुछ कांटेक्ट करते होंगे कि मुखिया जी जरा बात कीजिए, कुछ वोट हमारे नाम पे पड़ जाए।
हम्म। ना ना, कोई नहीं, कोई ऐसा नहीं है, नहीं नहीं, एकदम नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, किसी से कोई हमको कांटेक्ट नहीं है, ना किसी के पास आज तक हम गए हैं कभी नहीं, कोई चुनावी अथी से नहीं मतलब।
कोई नहीं आता आपके पास? कोई स, ना, कोई सांसद जी भी नहीं आते, Misa आरजेडी से भी नहीं आता कोई? अच्छा, नहीं गए कोई नहीं। क्या लग रहा है आपका, जैसे आपका क्या अनुमान है इस इलाके में क्या है? चालीस में से एक एक सीट पिछली बार कमा था, तो इस बार एक सीट और कहीं कम तो नहीं होने वाला है यहाँ से?
ऐसा नहीं, यहाँ तो माने रामकृपाल जी निकलेंगे, ये तो तय है। यहाँ से यहाँ कोई अथी नहीं है, यहाँ कोई किंतु परंतु है ही नहीं है, जब निकलेंगे एकदम एकदम।
यही होता है, ये, ये हम लोगों को कई बार कोई रामकृपाल जी निकलेंगे, ये जितना भरोसा के साथ बता रहे हैं तो लग रहा है पार्टी से है संबंध।
मोदी मोदी जी पिछले पिछले मोदी जी आ रहे हैं
ना ना ना, ऐसा नहीं है, मगर जैसे आदमी को कार्यकर्ता से देखने
मोदी का मैनेजमेंट
बिहार में,
नहीं नहीं।
भी क्या देगा।
अब चुनाव जब आया है तो बिहार में मतलब एक दिन में तीन तीन चार चार रैलियां करने लगातार हर सप्ताह बिहार में आ जा रहे हैं। तो पिछले दस साल से उनके मतलब चालीस से उनचालीस सांसद हैं, तो बिहार में इंडस्ट्रीज़ को अट्रैक्ट करने के लिए मोदी जी या उनके सांसद क्या किए हैं पिछले दस सालों में, कितने बैठक किए हैं मोदी जी बिहार के लिए?
कितने लोग, कितने मतलब इंडस्ट्रीज़ के लिए बैठक किए हैं, कितने प्लान्स बनी है सर गवर्नमेंट के द्वारा कि हाँ यहाँ पे इंडस्ट्री सेटअप हो, ऐसा कुछ प्रयास नहीं है। जब चुनाव नज़दीक आया तो रैली पे रैली करते जा रहे हैं। तो ये मतलब किस चीज़ पे उनको वोट दिया जाए? अब उनको
यार देखो, ये मैं दूसरा पहला पक्ष सेटअप को लेकर क्या किया नहीं किया, कुछ इनिशिएटिव्स तो बिहार सरकार ने भी लिए हैं, हालांकि वो ग्राउंड पे कितना मटेरियलाइज किया ये मैं नहीं बता सकता।
कुछ नहीं।
पर चुनाव है तो चुनावी रैली तो नेता करेंगे, वो तो उनका हक है, क्योंकि वोट मांगना, अगर वो रैली नहीं करेंगे तो वोट कहाँ से गिरेगा।
नहीं ठीक है, रैली कर रहे हैं, लेकिन रैली सिर्फ चुनावी फ़ायदे के लिए कर रहे हैं, बिहार की जनता के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। क्योंकि उनके उनचालीस सांसद होते हुए भी मतलब बिहार में किसी तरह का कुछ नया डेवलपमेंट, कोई इंडस्ट्री सेटअप, मतलब यहाँ पे इतना पोटेंशियल है लेकिन फिर भी कुछ किसी तरह का कुछ ये नहीं कर पा रहे हैं, तो किस चीज़ पे उनको वोट दिया जाए?
किस चीज़ पे वोट दिया जाए? हम लोग चलते हैं इस तरफ, आ, कुछ लोग बैठे हुए थे। सर आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम अकलू भाई।
हाँ?
अकलू भाई।
अकलू भाई, बड़ा ये कोई घर में बचपन में रख दिया तो वही रह गया, हाँ?
बचपन में
कागज में भी वही रह गया, सर्टिफिकेट।
कागज में बदल दिया, लेकिन लोग जानता है नाम वही ना।
अकलू भाई, क्या अकलू भाई हम क्या समझें, इतने लोगों से बात की है, क्या समझें?
जैसे कहना है कि हमारा छोटा भाई लोग बोला, ये लोग को हमने हम अपने गोदी में भी खिलाया, हमने गरीब भारत को भी देखा है और आज विकसित भारत को भी देख रहा है।
हाँ, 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 हाँ,
मेरा पिताजी टीचर हैं,
हाँ,
तब पर भी याद है मुझे कि एक रुपया खर्च करने के लिए हमको सोचना पड़ता था,
हम्म, हम्म, हम्म,
क्योंकि उनके पास इतना पैसा नहीं था। पेमेंट भी मिलती थी, आज उतने परिवार हैं, लेकिन एक रुपया हम फालतू खर्च नहीं कर सकते थे और आज हम बेरोजगार हैं।
हम्म,
मेरे दो बच्चे हैं, दोनों बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं, लेकिन पर दिन आज पर डे हम मेरे ही, बिल्कुल मैं पर्सनली अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, उसके घर में भी जो उसका पिताजी किसान है, वो कितना सोसाइटी में रह रहा है उससे पूछिए, उसके पास कहाँ से पैसा आ रहा है।
हम्म, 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 हम्म,
ये 2014 से, क्योंकि 2014 से ही उसका प्रौढ़ उम्र शुरू हुआ और 2014 से 10 साल में वो इतना सोसाइटी में रह रहा है कि शिक्षक होने के बाद भी मैं सोसाइटी में उतना नहीं रहा हूँ।
हम्म,
पहले उससे प्रश्न पूछिए कि वो सोसाइटी उसके पास कहाँ से आया।
आप कह रहे हैं कि सरकार की तरफ से, सरकार ने इतना विकास किया इसीलिए
हाँ, ये विकास किया, डिजिटल इंडिया है कि आज पाँच सौ रुपये के लिए पर डे खर्च करने के लिए किसी न न कोई चोरी करता है न कुछ करता है। पाँच सौ रुपया खर्च करने के लिए किसी भी व्यक्ति को, मेरे पिताजी शिक्षक है नहीं, किसान को भी पाँच सौ रुपया खर्च करने के लिए कोई सोचने का जरूरी नहीं है।
हम्म, स्थिति इतनी अच्छी हो गई है।
इतनी अच्छी हो गई है, पूछिए।
बिल्कुल नहीं सर, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं सर, हम लोग के पास कोई पैसे नहीं है।
अरे देखिए कहाँ से, कहीं कैसे नहीं हो रहा है, कैसे नहीं हो रहा है? नहीं दिखाओ कि ये गरीबी का माहौल है।
अब इनके पिताजी टीचर है तो कर सकते हैं, लेकिन हम लोग में उतना स्टैंडर्ड में तो नहीं है।
एक नहीं कैसे, क्यों टीचर कहाँ से करते हैं टीचर? मेरे पिताजी का आप इंटरव्यू ले लीजिए कि वो महीना में मेरे
आप देख रहे हैं सर, बिल्कुल।
एक मिनट, आप एक
मेरे पिताजी से इंटरव्यू ले लीजिए कि वो महीना में हमको कितना खर्च देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
सर पिताजी सामने बैठे हुए हैं, उनसे आप इंटरव्यू ले लीजिए कि वो महीना में मेरे को अपने अपने पेंशन में से कितना देते हैं मेरे को खर्च करने के लिए।
हम्म, हम्म,
प्रमाण प्रत्यक्ष की प्रमाण की जरूरी नहीं है सर। और ये भी मैं रोज देख रहा हूँ कि मैं एक रुपया खर्च करने के लिए सोचता हूँ सोचता हूँ आज मोदी जी के राज में ये इतना सिस्टम हुआ गया कि बीस रुपया के गुटखा खा के प्रतिदिन ये बर्बाद करते हैं।
बीस रुपए का गुटखा
प्रतिदिन बीस रुपया के लिए मैं सोचता था, मेरे पिताजी शिक्षक थे तो, और ये प्रतिदिन बीस रुपया की गुटखा खा के रोड पर बिक दे रहे हैं। कहाँ से इनके पास पैसा आ रहा है? खेत बेचे हैं, चोरी कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, तो आपके पास बीस रुपया प्रतिदिन गुटखा खाने के लिए पैसा आ रहा है। ये विकसित भारत की देन है, ये मोदी जी का देन है।
मोदी जी का देन है। यार ये तो कई सवाल या निशान आप लोग पर उठा दिए।
नहीं,
वो कहे कि भाई हम जब बच्चा थे तो हमको एक रुपया मिलना मुश्किल था, आज का बचवा सब पाँच सौ पाँच सौ रुपया दिन में उड़ा रहा है, पैसा कहाँ से आ रहा है? विकास हुआ तभी ना पैसा आया।
विकास के साथ साथ महंगाई भी बढ़ा है। पहले एक रुपया में मतलब जो चीज़ मिलता था वो चीज़ अब दस रुपया में मिल रहा है, तो वही एक चीज़ रुपया वाला खरीदने वाले चीज़ के लिए अब दस रुपये खर्च करने पड़ रहे हैं। तो इसलिए दस रुपया दस रुपया एक रुपया के बराबर है।
हम्म।
दस रुपया जो है पहले के एक रुपये के बराबर है, अभी इतना महंगाई बढ़ रही है इसलिए इस वजह से। तो वो महंगाई जो बढ़ रही है तो उसको जो भारत भारत लोग भारत
अच्छा, वो देखो दादा वहां दूर से हल्ला करके बोल रहे हैं, बोल रहे हैं कि पहले एक रुपया नहीं था, अब दस रुपया है तो खर्चा कर रहे हो ना, तो दस रुपया आया कहाँ से, ये पूछ रहे हैं।
तो दस रुपया आया जी जी नहीं, जो मतलब वही तो बोल रहे हैं कि वही यहाँ पे जो होना चाहिए वो नहीं है, जो व्यवस्था होनी चाहिए थी वो व्यवस्था नहीं है, हर चीज़ नहीं है, उस हिसाब से नहीं है,
मजदूरी करके कैसे पेट पल रहा है आदमी, संघर्ष कर रहा है, संघर्ष करके जी रहा है आदमी।
हाँ
और ज़्यादा हो सकता था उस हिसाब से नहीं है।
बस जो हो सकता था ज्यादा उस हिसाब नहीं है।
हाँ, जो हो सकता था उस हिसाब से अभी नहीं है।
भैया नाम क्या हुआ आपका?
मनोहर कुमार।
मनोहर भाई, यहाँ तो बहस अब धीरे धीरे गर्मा गया है, एक मतलब दोनों पाला बट गया है। नई पौध पे पुराने पौध ने सवाल उठा दिया है, बोला कि सब झूठ बोल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, इन लोगों को पैसा भी है, बस खाली मानने को तैयार नहीं है। ऐसा है क्या?
नाटक है, बेरोजगारी का नाटक है।
बेरोजगारी का नाटक है।
नाटक न है तब अब खेत में कमाए ला आदमी तैयारे न है आ पढ़े ला तैयारे न है तो
हाँ, हाँ?
पढ़े ला तैयार नहीं है।
कहाँ से नौकरी लग जाएगा?
वो मास्टर करके वो एम ए मास्टर करके वो लड़का जाएगा कहाँ?
जैसे हम लोग खेत में।
ये बीसीए एमसीए मैं जब पढ़ता था तो बीसीए का सबसे फर्स्ट उस, उसी समय लागू हुआ था बीसीए। बीसीए को लोग जानता था, जानता था बीसीए को। तो मेरे पास नहीं क्षमता था सर, क्योंकि मेरे पास नहीं क्षमता था कि हम बीसीए करें। पिताजी शिक्षक होने के बावजूद मेरे पास क्षमता नहीं था। आज ही घर के एक भी लड़का प्राइवेट स्कूल में नहीं जाता है जिसके पिताजी बेरोजगार हैं। जिसके पिताजी बेरोजगार हैं उसके लड़का, ये लोग Patna रह रहे हैं, ये जितने भी विद्यार्थीगण बैठे हुए हैं इनके पिताजी बेरोजगार हैं और ये सभी Patna रहते हैं डेरा में पढ़ने के लिए। कहाँ से इनकी खर्च आ रही है? इनके पिताजी चोरी नहीं ना करते हैं। ये विकसित भारत का देन है।
इनके पिताजी बेरोजगार है नहीं सर, खेती में रात दिन मजदूरी कर रहे हैं, मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, वो खेती खरीदा नहीं गई है सर, मजदूरी संघर्ष करके आदमी पैदा उपजा रहा है, मर उपज मर रट के तब हो रही है।
लोग तो पहले नहीं खेती था आपका, खेती खेती खरीदा गया कहीं से? पहले नहीं था खेती आपकी, तो पैदा उतना लाभ, उतना धान बिके, धान बिकने के लिए सरकारी इशू है ना लेने के लिए।
और एक बात सर, इन लोगों को इन लोगों को जो कह रहे हैं हमारे दोस्त काबिल दोस्त लोग का है कि भाई इन चौदह साल में बहुत माने विकास हुआ, दस साल में बहुत ज़्यादा विकास हो गया।
दस साल के पहले देश आज़ाद हुए पचहत्तर साल हो गई, क्या उस वक्त विकास नहीं हुई थी हमारी इंडिया की?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप क्यों दुखी थे? हमारे पूर्वज क्यों दुखी थे?
हम दुखी कहाँ हैं?
हमारे पूर्वज क्यों दुखी थे?
दिन पर दिन जैसे, एक मिनट, जैसे जैसे सर,
इतना खेती करने के बावजूद सर, इतने इतना खेती करने के बावजूद
आप रुकिए, आपके पास अभी आइए आइए, आप गरवा
हाँ।
मेरे पूर्वज सुखी नहीं थे।
गया है हाँ। एक एक मिनट, क्या बोल रहे हैं?
मेरे इतने खेती के बावजूद, जितना खेती आज मेरा है उतने मेरे पर बाबा को था, इनके भी बाबा को था, हैं?
हाँ। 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 हाँ।
इनके भी बाबा को था, मेरे भी बाबा को था। खेती में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई सर।
हाँ।
और आज हम क्यों खुशी हैं? और मेरे बाबा को एक गंजी लेने के लिए उतने ही जमीन में सोचना पड़ता था कि हम एक गंजी न लेके अपने पोते को कुछ करेंगे, लेकिन आज सब कोई आज़ाद है, सभी के पास पैसा है,
एक मिनट सर,
हम्म।
चाहे वो किसान हो चाहे वो नौकरी वाला हो।
हम्म किसान हो या नौकरी वाला?
एक मिनट सर, हमारे दोस्त कह रहे हैं कि हमारे पूर्वज के पैसा नहीं था, आज हमारे पूर्वज का ही घर उठाया हुआ है सर,
हाँ। हाँ।
ये तो नौकरी था सर, ये नौकरी था।
लेकिन नहीं पूर्वज नहीं था, पूर्वज की नौकरी नहीं थी सर, घर उठे उन्हीं लोगों का उठाया हुआ है। आज हमसे एक ईंट नहीं जोड़ रही है सर।
हम्म।
क्यों इतनी महंगाई है कि बाल बच्चों को पढ़ाने में खर्च है।
हमारे बाबा लोग हमारे बाबा लोग इनार में नहाते थे सर, आज धान बेच के तुरंत समरसेबुल लगा के अपना नहा ले रहे हैं।
आज जिस चीज़ पर टैक्स आ, आज सर नहीं नहीं एक मिनट सर, हाँ ठीक, बिल्कुल बिल्कुल
आप पे बहुत सवाल उठा रहे हैं, आप बहस गरमा गया है, सवाल उठा रहे हैं आप पे।
हमारा बाबा इनार में नहाने के लिए सोचते
सर, जिस
हम्म।
थे, आज शॉर्ट लेकर तीस हजार
चीज़ पर टैक्स
हाँ।
के समरसेबुल लगा के
आज तक कांग्रेस सरकार नहीं लगाई थी, नहीं खाने पीने वाली चीज़ों पर टैक्स थी,
हाँ।
दवाई पर टैक्स है,
नहीं विद्यार्थियों को पढ़ने वाली कॉपी किताब पर टैक्स थी, सारी चीज़ों पर टैक्स लाद के
हम्म।
दवाई भी लिया दवाई
और कह रहे हैं कि हम कर रहे हैं, सारी चीज़ों को टैक्स से वसूल रहे हैं।
हम्म।
किसान से पूछिए ना,
हम्म।
और किसान की क्या हालत है वो तो किसान जानता है और किसान के बाल बच्चे जानते हैं।
आप बीच में बहस की शुरुआत आपसे ही हुई, आप ही ऐसी दलील दे दी है कि आपने कहा कि झूठ बोलता है ये सब,
हाँ।
झूठ तो बोलता है का
हाँ, कि ये ना काम करने को तैयार है खैर मैदान, ना पढ़ने को तैयार।
ना पढ़ने को तैयार है।
भैया बोल रहे हैं कि खेत में
एक मिनट बोलने दो नहीं, एक मिनट, हाँ। पर ये ऐसा क्यों कह रहे हैं? देखिए, मैं एक कुछ लोग ऐसा, कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ ऐसे हैं कि मैं मुझे हमें भी फील होता है, लोगों से बात करते हैं हमें पता चलता है।
संगत बात सर, संगत बात बोलिए सर, संगत बात बोलिए।
पहले तो बोल देते हैं हम बेरोजगार हैं, जब उनको हम क्रॉस क्वेश्चन करते हैं तो हमें भी रियलाइज होता है कि इन्होंने पढ़ाई भी नहीं की, योग्यता नहीं है, तो उनको कैसे नौकरी मिलेगी। पर ऐसा नहीं है कि बेरोजगारी नहीं है इस देश में, बेरोजगारी तो है और आपके इलाके में भी है। सच है?
तो है तो वो काम करने के लिए तैयार न न है। मान लीजिए कि पढ़ाई जो न किया है तो वो खेतों में कमाने के लिए तैयार न है, तो बेरोजगार बैठे क्यों करेगा?
हाँ।
दुनिया में
हम्म।
कहाँ से क्या मजदूरी दे देगा? काम करेगा
खेत में
सबसे ज्यादा तो पढ़े लिखे लोग
तभी ना मिलेगा कुछ उसको।
एक
बेरोजगार है।
हम्म। कहाँ जाए?
एम एस सी किए हुए हैं सर
दुनिया में सर हमको मालूम नहीं है, हमको मालूम नहीं है कि दुनिया में विश्व में
हाँ।
92 में।
कितने विश्व में कितने देश हैं।
एक मिनट, आते हैं, आते हैं, आखिरी में आते हैं। हाँ।
क्या भारत के सिवाय, भारत एक देश छोड़ के विश्व के सारे देश का बेरोजगारी दूर है? ये प्रमाण हमको चाहिए कि एक मात्र विश्व में भारत ही ऐसा देश है कि यहाँ
हम्म।
सबसे
बेरोजगारी है।
हम्म।
ज्यादा दर बेरोजगारी दर भारत
पर यहाँ युवाओं की संख्या दूसरे देश की तुलना में ज्यादा है। आज इस देश के युवाओं की आबादी, मतलब कि जो यंग एज होता है, उस मामले में आप बाकी देशों से बहुत आगे हैं।
तो सर मे, सर मेरे पिताजी में इतना टैलेंटा थी कि वो एक माने धनिक लड़के से पूरा कॉपी पे टोटल अपना कॉपी कर लेते थे हाथ से लिख के, और वो नौकरी किए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज के बच्चे को इतना फैसिलिटी मिल, मिल, मिली हुई है कि उसके पास दो मोबाइल है और दोनों बीस दूनी चालीस हज़ार का।
आप दोस्त, आप लोगों पे निजी हमले किए जा रहे हैं।
उसके दो पास मोबाइल है, उसके न, उस उसके दो पास मोबाइल है, चालीस हज़ार की वो मोबाइल रखे हुए है, दोनों का सात सौ उनासी का पर मंथ रिचार्ज कराता है वो, सात सौ उनासी का पर मंथ वो रिचार्ज कराता है, तो चौदह
हाँ। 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 हाँ।
तो में घपला है, तो में घपला है सर।
सौ रुपया वो मोबाइल में खर्च कर रहा है। उसके पास पैसा है तब ना सर, उसके पास पैसा है तब ना। आइए, हमने दो हज़ार चौदह से इतना विकसित भारत को देख रहा हूँ कि किसी के पास हजार पाँच सौ के लिए कुछ नहीं सोचना है।
हम्म। हजार पाँच सौ के लिए कुछ नहीं सोचना।
नहीं, ये जाए अपने मम्मी के पास पाँच सौ मांगे तुरंत मिल जाएगा इसको।
अच्छा, पाँच सौ।
मेरे को नहीं मिलता था,
अच्छा, आपको ये आप अपनी शिकायत रख रहे हैं, आपके पिताजी ने आपको नहीं दिया इसलिए कह रहे हैं।
नहीं, नहीं, नहीं था उनके पास, नहीं था उनके पास क्षमता, उनके पास क्षमता नहीं था सर।
हम्म।
ये इतना बड़ा परिवार था, इतने गरीब परिवार अपने परिवार से बिलोंग करते थे कि उनको भरते भरते सभी को इतना प्रेफरेंस नहीं देते थे, नहीं दे पा सकते थे। ऐसा नहीं था कि मेरे को नहीं देते थे, मेरे को बहुत दिए वो, लेकिन देते नहीं, उनके पास इतना क्षमता नहीं था।
हम्म। राजा भाई, आदित्य भाई और आलोक भाई, देखो वो अपनी दलील दिए, भाई साहब को भी सुने। उनका कहना है कि नौकरी जो पढ़ाई किया है, पढ़ाई क्या है, अगर पढ़ाई किए को नौकरी नहीं मिला है तो उसमें आप क्या कहिएगा, वो तो गलत हो रहा है ना।
नाइन्टी टू में सर एम एस सी मैथमेटिक्स किया हूँ मगध यूनिवर्सिटी से।
हाँ। हाँ। नहीं, ऐसा तो नहीं कि आपने जानबूझ के किस की, खेत किसानी चुनी।
नहीं सर, जानबूझ के नहीं, प्रयास किया नहीं हुआ।
अच्छा।
प्राइवेट जॉब में भी गए। अब जैसे मैं बोल रहा हूँ कि मैं आई I T में पाँच साल किया और पाँच साल के बाद निकाल दिया गया।
हम्म। हम्म।
मेरे आचरण के प्रति एक भी शिकायत अगर हो, आप अभी जांच के जांच के विषय है सर, देखा जा सकता है, लेकिन टोटल लोकल लोकल लोगों को निकाल के वहाँ से बाहर बिक दिया गया।
हम्म। हम्म।
तो कब के बेरोजगार है, कब
हम्म।
नाइन्टी टू से,
के बेरोजगार है,
क्या है? 92 के बाद।
नाइन्टी टू में, नाइन्टी टू में
का बेरोजगार है, नाइन्टी टू का बेरोजगार है।
हाँ नाइन्टी टू में, नाइन्टी टू में एम एस सी किए थे।
क्या आज आज बेरोजगारी है?
इसमें मोदी जी, मोदी जी का क्या
हाँ, आप कह रहे हैं कि बेरोजगारी पुरानी समस्या है।
नहीं
पुरानी समस्या है ही है,
तो इसको दूर
चलते आ रहा है।
चलबे करेगा।
करना नहीं चाहिए।
और आगे
आज अच्छी सरकार है तो इसको दूर कर देते।
हाँ,
किसान से पूछिएगा ना,
नहीं नहीं अच्छी माने इनका कहना है कि बेनिफिट चौदह से विकास बहुत ज़्यादा हो गया तो इसको इन लोगों को इस समस्या को दूर कर देना चाहिए था, बेरोजगारी को, महंगाई को।
ठीक। हम्म।
यही स्मृति ईरानी गैस सिलेंडर लेके घूमती थी, जब चार सौ रुपये था तो बहुत महंगा है, और आज बोल रही है कि नहीं बहुत
हाँ,
बारह सौ रुपये
बारह सौ में सस्ता है, और ये लोग कह रहे हैं।
चलिए आते हैं, हम इसको बंद करते हैं।
और यही लोग सुन लीजिए सर,
हाँ।
चार सौ रुपये की सिलेंडर मेरे पास आइएगा सर,
ये ये पूंजीपतियों की सरकार है, ये केवल पूंजीपतियों की सरकार है, गरीबों की सरकार नहीं है।
हाँ।
जब जियो आए तो फ्री में लोगों को सिम वो दे दिए, और अभी नहीं,
अब तो देखिए वो कोई भी कंपनी बिजनेस में उतरती है तो वैसा ही करेगी, उसमें नहीं ऐसा वो वो सरकारी कंपनी नहीं है, हम उस पचड़े में नहीं जाएंगे, ठीक है।
ऐसा क्यों क्यों?
हम आते हैं आदित्य, कई सवाल खड़े हुए। एक बोले कि बेरोजगारी पहले भी थी, ये कोई नई प्रॉब्लम नहीं है इस इलाके। उन्होंने अपना साल भी बताया कि हम उस समय भी पढ़े थे, एमएससी किया, नौकरी उस वक्त भी नहीं मिली, ये समस्या पुरानी है।
दूसरी बात ये कह रहे हैं कि कई छात्र ऐसे हैं जो पढ़ाई में मन नहीं लगा रहे हैं, पढ़ाई में मन नहीं लगा रहे हैं तो आप कैसे कैसे उम्मीद कर रहे हैं कि आपको नौकरी मिल जाएगी? और इसके अलावा अगर खेतीहरी में भी कुछ उपाय आ रहा है तो आप वो भी नहीं करना चाहते हैं। रोजगार सिर्फ नौकरी नहीं हो सकता, रोजगार के कई तरीके हो सकते हैं, तो उस पर क्या कहोगे दोस्त?
तो जैसे अगर कोई जैसे किसी किसान का एक बीघा अगर ज़मीन है तो उसमें पूरा परिवार मिल के भी कमाएगा तो उतना ही फसल होगा, एक आदमी भी कमाएगा तो फसल तो ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़मीन तो उतना ही है, तो फिर तो अंडर एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन हो जाएगा।
हम्म
सब लोग उसी में घुस जाने से तो ये डेवलपमेंट तो होगा नहीं, वो तो अंडर एम्प्लॉयमेंट हो गया, तो उसके लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा तभी तो सब लोग अलग अलग जगह काम करेंगे।
हम्म हम्म
अब ये तो नहीं है कि सब लोग मिल के उसी में काम करने लगेंगे। अब ये तो कोई तर्क नहीं हो गया कि आप उसमें क्यों काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ज़मीन तो लिमिटेड है, उससे उपज लिमिटेड होगा।
हम्म हम्म
अब पूरा दुनिया मिल के एक ही जगह पे करने लगा तो नहीं
समझ गए, ये बात आपकी समझ गए। इसके अलावा वो कहते हैं कि भाई आप लोग बोलते हैं कि बेरोजगारी है, हम लोगों को नौकरी नहीं मिल रहा, आठ सौ आठ सौ रुपये का फोन रिचार्ज करा रहे हैं महीने का।
तो वो रिचार्ज करा रहे हैं, वो आज वो जिस समय थे उस समय का उस समय भी कुछ ना कुछ वो करते होंगे, हम देखने नहीं जा रहे हैं। वो आठ सौ करा रहे हैं रिचार्ज, वो जिसे कोरोना काल आया सब कुछ बंद हो गया, तो उस समय से ये शिफ्ट हुआ है, एक ऑफलाइन से ऑनलाइन चीज़ें शिफ्ट हुई हैं, तो इस वजह से जो रिचार्ज या जो चीज़ें भी है वो उस वजह से शिफ्ट हुई हैं, उसी वजह से है।
हम्म हम्म
पहले ये चीज़ नहीं था, पहले हमारे पास मोबाइल नहीं था, हम रिचार्ज नहीं कराते थे। अब इस समय का मांग है कि अभी इस समय क्योंकि ऑनलाइन चीज़ें मिल रही हैं आसानी से, यहाँ पर रहते हुए भी अब लोग गिनवा रहे हैं कि यहाँ ये बन रहा है, हाईवे बन रहा है। अभी भैया बोले कि हाईवे बन रहा है रोज़ प्रतिदिन कितना किलोमीटर, हाईवे तक पहुँचने के लिए तो गांव का रोड ही नहीं है। लोकल लेवल पे तो देखिए, अब हाईवे तक पहुँचेंगे कैसे?
ग्रामीण ग्रामीण मार्ग होना चाहिए ना।
पहुँचने के लिए रोड ही नहीं है, पुल नहीं है, तो हाईवे तक पहुँचेंगे कैसे? अब इनसे सवाल कीजिए उनसे कि कैसे पहुँचे हाईवे तक।
हम्म हम्म, अच्छा, और क्या बोले थे राजा भाई?
बोल रहे हैं कि किसान जो है छुपी बेरोजगारी है।
हाँ
किसान जो है आज बता रहे हैं कि पाँच बीघा बीघा किसी किसान को ज़मीन हो, उनको देखिएगा कि अपने किसान को खेती करके अपना एक अच्छा मकान बना सकते हैं? नहीं। अच्छा रिश्ता खोज सकते हैं? अच्छा रिश्ता करने के लिए उनको ज़मीन बेचने की ज़रूरत पड़ता है। ऐसा तो किसान के हुलिया है बिहार में। हाँ, ये एकदम ईमानदारी से हम देख रहे हैं, हम अपना बचपन से पच्चीस साल मेरा जो गया, ये हम ये चीज़ देख रहे हैं, अपना गांव से ही कर रहे हैं ये चीज़ को।
किसान के आमदनी बढ़ाने के लिए क्या किए हैं?
हम्म
हाँ, हम लोग क्या है, हम लोग तो मानते हैं कि बेरोजगार है। जब जाते हैं एग्जाम देने तो परीक्षा दे के आते हैं तो क्वेश्चन वायरल हो जाता है। हम लोग कितना धरना प्रदर्शन करते हैं, कोई इसका लेन देन नहीं है। हाँ, आयोग कहता है कि हम अथी नहीं हुआ है, वो पेपर लीक नहीं हुआ है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं?
हम्म
हम लोग उसी अनुसार से जितना जिस अनुसार से हम पढ़ाई किए हैं उसी अनुसार से ना मेरा इंटरव्यू होना चाहिए।
अच्छा, इन सारी शिकायतों के बीच में एक बात, उसके बावजूद पिछली बार चुनाव हुए, ये शिकायतें पिछले चुनाव में भी थी, 2019 के चुनाव में भी इस तरह की शिकायतें आम थी कि भाई नौकरी पे काम नहीं हुआ। उसके बावजूद बीजेपी के सरकार और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दूसरी बार प्रधानमंत्री बने। क्या इस बार भी ऐसा होगा कि हम शिकायतें तो कर रहे हैं कैमरे पर, पर जब वोट देने की बारी आती है तो अपने मन मुताबिक नेता को चुनते हैं जो समाज तय कर रहा है या आपस में तय कर लिया?
जो भी युवा पढ़ा लिखा है
वो कोई
हाँ।
वो अपने मन मुताबिक चुनते हैं।
नहीं सर, सैंतीस परसेंट यहाँ आबादी है पूरा भारत में, वो काम देख के वोट देती है।
हाँ। हाँ। हाँ।
बयालीस परसेंट आदमी है जो पार्टी विशेषज्ञ है, बीजेपी हुआ, आरजेडी हुआ, वो पार्टी विशेष पे हुआ।
हाँ।
जो, जो बाकी जो बचा वो वहाँ में चल गया कि भैया कहाँ दे रहे हैं वोटवा, इनके थ्रू चल जाते हैं।
अच्छा।
ऐसा है रीजन सर।
हाँ।
थर्टी सेवन परसेंट आदमी सर, ये पेपर में, न्यूज़ पेपर में ही है सर।
ये डेटा कहाँ से लाए दोस्त? अच्छा, कहीं सर्वे था कहीं का।
जी सर, सर्वे है ये।
अच्छा।
और एक बेहतर विकल्प न होना भी एक कारण है कि बार बार जो शिकायत कर रहे हैं और जीत जा रहे हैं, क्योंकि एक बेहतर विकल्प नहीं है, लोगों को दिख नहीं रहा विकल्प, तो मजबूरी में।
जीत रहा है। भाजपा का मैनेजमेंट बहुत तगड़ा है सर।
और और जो ये नोटा है उसका कोई खास महत्व है नहीं, वो तो सिर्फ एक नाम मात्र के लिए ही है।
हम्म।
एक बैंक है हम लोग के पास, एक बैंक है एसबीआई, उसमें एक सहायक कर्मचारी से दूसरा है कर्मचारी। कितना समस्या होता है यहाँ पर बीस गांव के एक लई बाजार है।
एक एक कर्मचारी पे पूरा बैंक चल रहा है।
हाँ बैंक चल रहा है आज सात आठ साल से।
सही बोल रहे हो या कोई?
ये, ये पूछ लीजिए भैया से, जांच के विषय है,
नहीं, जांच जांच का विषय है सर, जांच की विषय है आप।
एक मिनट, ऐसा पूरा का पूरा ब्रांच है या एक्सटेंशन है? वो
ब्रांच है सर, ब्रांच
ब्रांच है।
ब्रांच है
है, हाँ ब्रांच है, लेकिन इसका सर मेन ब्रांच जैसा शाखा है, बहुत इसका कैसा है।
और सिर्फ एक लो, एक आदमी काम करता है।
हाँ
एक हजार चाहे एक सौ रुपया निकल के भर दिन लगेगा उसमें।
मैनेजमेंट भाजपा का तगड़ा है तो कैसे जीत जाएगा।
हाँ?
मैनेजमेंट भाजपा का तगड़ा है, कैसे जीत जाएगा,
तगड़ा है तो जीते जाएगा।
अब यही हुआ ना, जब डिबेट हो गया तो एक दूसरे का विरोध किया और अंत में आप इशारा देने लगे कि वोट किधर भाग रहा है।
जीत रहा है सर।
हाँ?
नहीं नहीं,
भाजपा अपने आप को बहुत अच्छे से मार्केट कर रही है मोदी जी के थ्रू, जुमलाबाजी बहुत अच्छे से कर रही है, मार्केटिंग बहुत तगड़ा है उन लोगों का, आईटी
मार्केटिंग तगड़ा है।
मोदी जब भी खोलिए तो बीजेपी, टीवी खोलिए तो बीजेपी।
सेल उन लोगों का बहुत तगड़ा है। वो बाकी नेताओं का जितना अपना विकास पर ध्यान नहीं देते, उससे ज़्यादा बाकी नेताओं का छवि खराब करने में ज़्यादा ध्यान देते हैं।
इस रिपोर्ट में हमारा साथ दिया Amit Awasthi ने। हम Sandeep Kumar Sinha, देखते रहिए The Lallantop.